नमस्कार दोस्तों, उत्तराखंड करंट अफेयर के इस वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम दिसंबर 2021 के उत्तराखंड करंट अफेयर के जितने भी क्वेश्चन हैं उन सभी को इस वीडियो में डिस्कस करेंगे, जो कि आपके आने वाले यूके ट्रिपल एस सी और यूके पीएससी एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होंगे। और देखिए फ्रेंड्स, 2021 के उत्तराखंड करंट अफेयर्स की वीडियो हमने ऑलरेडी अपलोड की है। ये आपको 3-4 पार्ट में मिल जाएगी। पहला पार्ट आपको मिलेगा जनवरी से जून तक, ये वीडियो आप देख सकते हैं। इसके बाद दूसरा पार्ट आपको मिलेगा जुलाई से अक्टूबर तक का, तीसरा आपको नवंबर की वीडियो मिलेगी और दिसंबर की वीडियो अभी आप देख रहे हैं। तो इन चार वीडियो में उत्तराखंड करंट अफेयर 2021 आपका कंप्लीटली कवर हो जाएगा और हो सकेगा तो जनवरी मंथ में इसको कंपाइल करके वन लाइनर फॉर्मेट में हम अपलोड कर देंगे। तो चलिए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, उत्तराखंड सरकार ने हाल ही में किसे राज्य का ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? काफी ज्यादा महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। तो देखिए, हाल ही में उत्तराखंड सरकार ने ऋषभ पंत, क्रिकेटर ऋषभ पंत को जो है उत्तराखंड का ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब है। तो यहाँ पर देखिए इमेज में आप देख सकते हैं, ये वीडियो कॉल पर बात कर रहे हैं पुष्कर सिंह धामी उत्तराखंड के मुख्यमंत्री ऋषभ पंत से, और ऋषभ पंत को उत्तराखंड सरकार ने राज्य का ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। ऋषभ पंत का संबंध किस खेल से है? तो इनका संबंध है क्रिकेट से, ठीक है, ये भी एग्जाम में पूछा जा सकता है। अब देखिए कुछ और ब्रांड एम्बेसडर जो उत्तराखंड सरकार ने बनाए हैं। तो देखिए पवनदीप राजन, इनकी बात करें तो ये राज्य कला पर्यटन और संस्कृति के ब्रांड एम्बेसडर हैं। इसके बाद देखिए वंदना कटारिया, ये हॉकी से संबंधित हैं, ये जो है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान की ब्रांड एम्बेसडर हैं। प्रीतम भरतवाण जागर सम्राट के नाम से इनको जाना जाता है और टीबी उन्मूलन अभियान यानी कि टीबी हारेगा देश जीतेगा अभियान के ब्रांड एम्बेसडर हैं प्रीतम भरतवाण, ठीक है। पवनदीप राजन सिंगर हैं, ठीक है, इनको जो है राज्य कला पर्यटन और संस्कृति का ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। वंदना कटारिया को बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान का ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। इनका संबंध हरिद्वार जनपद से है और ये हॉकी की प्लेयर है और टोक्यो ओलंपिक में एक मैच में इन्होंने हैट्रिक गोल किए थे। प्रीतम भरतवाण जागर सम्राट के नाम से इनको जाना जाता है। टीबी उन्मूलन अभियान का इनको ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है, तो इनको भी आपको याद रखना है। और ऋषभ पंत जो है उत्तराखंड के ब्रांड एम्बेसडर बने हैं, ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट है, हाल ही में किसे कुमाऊं कमीशन नियुक्त किया गया है? तो देखिए हाल ही में सुशील कुमार के स्थान पर नए कुमाऊं कमिश्नर बने हैं, option number A Deepak Rawat. तो देखिए इससे पहले सुशील कुमार कुमाऊं कमिश्नर थे, उनके स्थान पर दीपक रावत को जिम्मेदारी दी गई है। दीपक रावत की बात करें तो आईएएस अधिकारी हैं। इससे पहले यूपीसीएल और पिटकुल के डायरेक्टर थे और उससे पहले ये हरिद्वार के डीएम थे, ठीक है, और साथ ही साथ नैनीताल के भी पहले डीएम रह चुके हैं। तो इनको नई जिम्मेदारी दी गई है कुमाऊं कमिश्नर के रूप में और इनको एक और जिम्मेदारी दी गई है आर एस टोलिया उत्तराखंड प्रशासन अकादमी नैनीताल एटीआई के निदेशक के रूप में भी इनको पदभार दिया गया है। तो इनका नाम आपको रखना है दीपक रावत, ये नई कुमाऊं कमिश्नर हैं। और कमेंट बॉक्स में आपको बताना है कि दीपक रावत कौन से नंबर के कुमाऊं कमिश्नर हैं। कमेंट बॉक्स में बताइए कि दीपक रावत कौन से क्रम के कुमाऊं कमिश्नर हैं।
नेक्स्ट है वर्ल्ड बैडमिंटन चैंपियनशिप 2021 में लक्ष्य सेन ने कौन सा पदक जीता? तो देखिए हाल ही में ही वर्ल्ड बैडमिंटन चैंपियनशिप हुई है दिसंबर मंथ में। कहाँ हुई है? स्पेन में हुई है, ठीक है, स्पेन में हुई है। और इसमें जो है उत्तराखंड के लक्ष्य सेन जो है इन्होंने कांस्य पदक जीता है। ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब है, ठीक है। तो कांस्य पदक जीता है वर्ल्ड बैडमिंटन चैंपियनशिप 2021 में लक्ष्य सेन ने। लक्ष्य सेन का संबंध किस खेल से है? बैडमिंटन से है। किस जिले से संबंधित है? अल्मोड़ा डिस्ट्रिक्ट से संबंधित है। और इस चैंपियनशिप में सेमीफाइनल में हार गए थे किदाम्बी श्रीकांत से, जो कि भारत के ही हैं। इन्होंने जो है लक्ष्य सेन को हरा दिया था। और बात करें किदाम्बी श्रीकांत की तो इन्होंने रजत पदक जीता है, सिल्वर मेडल जीता है वर्ल्ड बैडमिंटन चैंपियनशिप में। तो वेन्यू आपको याद रखना है स्पेन में हुआ है और लक्ष्य सेन ने जीता है कांस्य पदक और किदाम्बी श्रीकांत ने जीता है रजत पदक। बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट है उत्तराखंड लोक सेवा आयोग के नए अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो हाल ही में ही न्यू अपॉइंटमेंट हुई है उत्तराखंड लोक सेवा आयोग में अध्यक्ष के रूप में, और ये हुई है Rakesh Kumar. Option number C इसका सही जवाब है। यूकेपीएससी के नए अध्यक्ष बन चुके हैं राकेश कुमार। इन्होंने स्थान लिया है आनंद सिंह राउत। इससे पहले कौन थे? आनंद सिंह राउत यूकेपीएससी के अध्यक्ष थे, इनका स्थान लिया है राकेश कुमार ने। अगर बात करें यूकेपीएससी की तो इसकी स्थापना कब हुई थी? 15 मई 2001 को यूकेपीएससी की स्थापना हुई थी। हालांकि ये कई जगह पर आपको अलग-अलग देखने को मिल जाएगा, लेकिन यूकेपीएससी की ऑफिशियल वेबसाइट पर आप देखकर देखे हुए तो उसमें आपको 15 मई 2001 देखने को मिलेगा। यूकेपीएससी के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो एनपी नवानी जो है यूकेपीएससी के प्रथम अध्यक्ष थे। बात करें लोक सेवा आयोग की, तो जब हम बात करते हैं राज्य लोक सेवा आयोग, तो इसके अध्यक्ष की नियुक्ति कौन करता है? राज्यपाल के द्वारा इसके अध्यक्ष की नियुक्ति की जाती है। कार्यकाल कितना होता है इसका? कार्यकाल होता है 6 वर्ष या 62 वर्ष, जो भी पहले हो। ये हम बात कर रहे हैं राज्य की, ठीक है। अगर संघ की बात करें तो संघ लोक सेवा आयोग यानी कि यूपीएससी की अगर बात करें तो, तो इसकी नियुक्ति की जाती है राष्ट्रपति के द्वारा इसके अध्यक्ष की, और इसका कार्यकाल होता है 6 वर्ष या 65 वर्ष, जो भी पहले हो, ठीक है। ये हम बात कर रहे हैं संघ की और ये बात कर रहे हैं यहाँ पर राज्य की, तो ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। तो आपको याद रखना है यूकेपीएससी के नए अध्यक्ष बन चुके हैं राकेश कुमार। बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट है, निम्न में से किस राज्य सरकार ने दूध मूल्य प्रोत्साहन योजना शुरू की है? तो इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी, उत्तराखंड सरकार ने, ठीक है। तो उत्तराखंड राज्य सरकार ने हाल ही में ही दूध मूल्य प्रोत्साहन योजना शुरू की है। और इस योजना की शुरुआत कब हुई है? तो 8 दिसंबर, ये डेट आप याद रख लीजिए, 8 दिसंबर 2021, ठीक है। 8 दिसंबर 2021 से ही दूध मूल्य प्रोत्साहन योजना की शुरुआत हुई। तो डेट आपके लिए काफी ज्यादा महत्वपूर्ण है, आने वाले एग्जाम में पूछा जा सकता है दूध मूल्य योजना की शुरुआत कब हुई, तो 8 दिसंबर 2021 से ही दूध मूल्य प्रोत्साहन योजना की शुरुआत हुई। मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी और ये हैं रेखा आर्या, महिला एवं बाल विकास मंत्री उत्तराखंड की, तो इन्होंने जो है इसका शुभारंभ किया है। और इस योजना के तहत जो हमारे, अ, पर्वतीय इलाके हैं वहां पर 1 रुपया प्रोत्साहन राशि और जो मैदानी इलाके हैं वहां पर 50 पैसा प्रोत्साहन राशि को बढ़ाया गया है। यानी कि जो पहले पर्वतीय एरिया में प्रोत्साहन राशि कितनी थी, तो प्रोत्साहन राशि थी 4 रुपये, ठीक है। अब इसको बढ़ाकर कर दिया गया है 5 रुपये, ये आपको रखना है। और 50 पैसा मैदानी इलाकों में प्रोत्साहन राशि को बढ़ाया गया है। लगभग 53,000 लोगों को इसका लाभ मिलेगा और 500 दूध बिक्री केंद्र खोले जाएंगे जिसमें 444 करोड़ का लगभग खर्च आएगा। और ये योजना डीबीटी योजना यानी कि डायरेक्ट बैंक ट्रांसफर योजना है। इसमें जो राशि मिलेगी वो डायरेक्ट लाभार्थी के बैंक में ट्रांसफर होगी, ठीक है। तो क्या क्या आपको याद रखना है, आपको सबसे पहले याद रखना है किस राज्य सरकार ने शुरू की है दूध मूल्य प्रोत्साहन योजना, ये की है उत्तराखंड सरकार ने। कब की थी? 8 दिसंबर 2021 को। पर्वतीय इलाकों में 1 रुपया बढ़ाया गया प्रोत्साहन और मैदानी इलाकों में 0.50 यानी कि 50 पैसा बढ़ाया गया है। बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट है, दिसंबर 2021 में उत्तराखंड के किस शहर में अंतर्राष्ट्रीय मधुमक्खी पालन महोत्सव हुआ? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी हल्द्वानी में, ठीक है। तो दिसंबर 2021 में उत्तराखंड के हल्द्वानी शहर में अंतर्राष्ट्रीय मधुमक्खी पालन महोत्सव हुआ। कब से कब तक हुआ? 18 से 20 दिसंबर के बीच में। तो ये आपके आने वाले एग्जाम में पूछा जा सकता है। अगर आप यूके ट्रिपल एस सी की तैयारी कर रहे हैं तो इस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। हाल ही के एग्जाम में देखा गया था इसी टाइप का क्वेश्चन 2019 का पूछ लिया था और 2018 का भी एक क्वेश्चन पूछ लिया था आयोग ने। अंतर्राष्ट्रीय मधुमक्खी पालन महोत्सव कहाँ हुआ है? हल्द्वानी में। और ये कब हुआ? 18 से 20 दिसंबर के मध्य, ठीक है। और इसी टाइप के दो महोत्सव आपको और याद रखने हैं। एक तो आपका अंतर्राष्ट्रीय सेब महोत्सव एप्पल फेस्टिवल जो हुआ था सितंबर 24 से 26 सितंबर के बीच में हुआ था। कहाँ हुआ था? देहरादून में, ठीक है। इसके बाद दूसरा था अंतर्राष्ट्रीय मशरूम फेस्टिवल, ये कहाँ हुआ था? ये हुआ था हरिद्वार में, ठीक है। तो अंतर्राष्ट्रीय मशरूम फेस्टिवल, अंतर्राष्ट्रीय सेब महोत्सव और अंतर्राष्ट्रीय मधुमक्खी पालन महोत्सव, ये तीनों आपको याद रखने हैं। और इन तीनों महोत्सवों का उद्देश्य क्या है? जो हमारे लोकल उत्पाद हैं उनको पहचान दिलाना, ठीक है, उचित पहचान दिलाना, उनको रिकॉग्नाइज करना, ठीक है, ये इनका उद्देश्य। या आप कह सकते हैं लोकल फॉर वोकल के लिए महोत्सव हुए थे। बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट है, हाल ही में किसे उत्तराखंड हाईकोर्ट का नया कार्यकारी मुख्य न्यायाधीश नियुक्त किया गया है? तो देखिए उत्तराखंड हाईकोर्ट के 11वें चीफ जस्टिस थे राघवेंद्र सिंह चौहान। इनका जो टेन्योर है वो खत्म हो चुका है 24 दिसंबर को। इनके स्थान पर नया कार्यकारी मुख्य न्यायाधीश बनाया गया है option number C Sanjay Kumar Mishra. अब ये कार्यकारी यानी कि एक्टिंग या कार्यवाहक कह सकते हैं, ये मुख्य न्यायाधीश क्या होता है? जब देखिए किसी मुख्य न्यायाधीश का कार्यकाल खत्म हो जाता है और नए मुख्य न्यायाधीश के अपॉइंट होने तक जो उसके बीच का जो टाइम होता है उस बीच में एक मुख्य न्यायाधीश चुना जाता है कार्यकारी, जो हाईकोर्ट का वरिष्ठ न्यायाधीश होता है उसी को जो है कार्यकारी मुख्य न्यायाधीश बनाया जाता है, ठीक है। तो अभी के लिए जो है संजय कुमार मिश्रा कार्यकारी यानी कि कार्यवाहक या एक्टिंग चीफ जस्टिस हैं। इसके बाद देखिए या तो संजय कुमार मिश्रा को ही अपॉइंट किया जाएगा, वो होंगे बारहवें मुख्य न्यायाधीश या किसी और को भी अपॉइंट किया जा सकता है। अभी के लिए हम इसको अकाउंट नहीं करेंगे, ये सिर्फ जो है अभी एक्टिंग चीफ जस्टिस है उत्तराखंड हाई कोर्ट के, ठीक है। और अगर बात करें हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस की, तो इसको अपॉइंट कौन करता है? तो इन्हें अपॉइंट किया जाता है राष्ट्रपति के द्वारा, ठीक है, प्रेसिडेंट के द्वारा आर्टिकल टू सेवनटीन, दो सौ सत्रह के तहत जो है हाई कोर्ट में मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति की जाती है। कौन सा अनुच्छेद है? आर्टिकल 217, ये आपको याद रखना है। और उत्तराखंड हाईकोर्ट के पहले मुख्य न्यायाधीश कौन थे? अशोक देसाई, ठीक है। अशोक देसाई जो है उत्तराखंड हाईकोर्ट के पहले मुख्य न्यायाधीश थे। ये भी जो है पहले एक्टिंग चीफ जस्टिस है, ठीक है। जब स्टार्टिंग में ये चीफ जस्टिस बने थे ये एक्टिंग थे। इसके बाद इन्हीं को ही फर्स्ट चीफ जस्टिस, अ, बनाया गया था उत्तराखंड हाईकोर्ट का, ठीक है। तो उत्तराखंड हाईकोर्ट के पहले चीफ जस्टिस थे अशोक देसाई। और वर्तमान में कौन है? संजय कुमार मिश्रा, जो कि कार्यकारी चीफ जस्टिस हैं, ठीक है। और इन्होंने किसका स्थान लिया है? राघवेंद्र सिंह चौहान का स्थान लिया है। वर्तमान में भारत में टोटल 25 हाई कोर्ट हैं, ठीक है। बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट है उत्तराखंड लोक संस्कृति दिवस कब मनाया जाता है? तो इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी, 24 दिसंबर को उत्तराखंड लोक संस्कृति दिवस के रूप में मनाया जाता है। 24 दिसंबर को इंद्रमणि बड़ोनी, जिनको उत्तराखंड के गांधी के नाम से जाना जाता है, 24 दिसंबर 1925 को इनका जन्म हुआ था। 24 दिसंबर को इनकी जयंती मनाई जाती है और इसी दिन जो है 2014 से शुरुआत की गई लोक संस्कृति दिवस की। तो लोक संस्कृति दिवस मनाया जाता है 24 दिसंबर को। किसके जन्मदिवस के अवसर पर? इंद्रमणि बड़ोनी के जन्मदिन के अवसर पर 24 दिसंबर को हर साल उत्तराखंड लोक संस्कृति दिवस के रूप में मनाया जाता है। इंद्रमणि बड़ोनी की बात करें तो इनका जन्म 24 दिसंबर 1925 को कहाँ हुआ था? टिहरी गढ़वाल में हुआ था। एग्जाम में आपसे पूछा जा सकता है इनका जन्म कहाँ हुआ था? टिहरी गढ़वाल में हुआ था। कब हुआ था? 24 दिसंबर 1925 को। और उत्तराखंड के गांधी के नाम से इनको जाना जाता है, ठीक है। और देखिए अदर एक ऑप्शन है यहाँ पर 25 दिसंबर। 25 दिसंबर को अभी आपको याद रखना है। 25 दिसंबर मैं आपको बता दूं, 25 दिसंबर 1891 को किसका जन्म हुआ था? वीरचंद सिंह गढ़वाली का जन्म हुआ था। किसका हुआ था? वीरचंद सिंह गढ़वाली, ठीक है। और 25 दिसंबर को ही भारत के पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी जी का भी जन्मदिन है। और 25 दिसंबर को अटल बिहारी वाजपेयी जी के जन्म दिवस के अवसर पर मनाया जाता है गुड गवर्नेंस डे। कौन सा डे? गुड गवर्नेंस डे, सुशासन दिवस मनाया जाता है 25 दिसंबर को। तो ये भी आपको याद रखना है। अब मैं आपको ये जन्मदिन क्यों याद दिला रहा हूँ? क्योंकि यूके ट्रिपल से ऐसे क्वेश्चन बहुत बार पूछता है, जो हमारे उत्तराखंड की महान विभूतियां हैं उनके जन्मदिन के बारे में पूछ लेता है, इनका जन्म कब हुआ था, कहाँ हुआ था, तो ये भी आपको याद रखना है। और एक और क्वेश्चन इंद्रमणि बड़ोनी से पूछा जाता है, खतलिंग ग्लेशियर की खोज का श्रेय भी इन्हीं को जाता है, ठीक है। बढ़ते आगे अगले क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट है, हाल ही में किसे फुल ब्राइट विशिष्ट अंतर्राष्ट्रीय शिक्षक सम्मान मिला है? तो इसका सही जवाब है option number A, Ramesh Badoni को। तो देखिए पूरे विश्व में बात करें तो 18 शिक्षकों को ये पुरस्कार मिला है और भारत के दो व्यक्तियों को यह पुरस्कार मिला है और इन दोनों में से एक उत्तराखंड के हैं जिनका नाम है रमेश बड़ोनी। इनको फुल ब्राइट विशिष्ट अंतर्राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार से सम्मानित किया गया है 2021 में। तो ये आपको याद रखना है।
नेक्स्ट है, हाल ही में प्रथम एन के जोशी वन्य जीव संरक्षण सम्मान किसे दिया गया? तो पहली बार दिया गया है एन के जोशी वन्य जीव संरक्षण सम्मान, ये दिया गया है त्रिलोक सिंह बिष्ट को। ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब है। इन्हीं को जो है एन के जोशी यानी कि निर्मल कुमार जोशी वन्य जीव संरक्षण सम्मान से सम्मानित किया गया है 2021 में, और ये डिप्टी रेंजर है, ठीक है। अब रेंजर की यहाँ पर बात आई तो एक रेंजर आपको और याद रखना है, मैंने आपको करंट अफेयर की वीडियो में पढ़ा रखा है, जिनका नाम है महेंद्र गिरी, ठीक है। महेंद्र गिरी जो है ये रेंजर है राजाजी नेशनल पार्क में, इनको 2021 में अंतर्राष्ट्रीय रेंजर अवार्ड दिया गया था। कौन सा अवार्ड दिया गया था? अंतर्राष्ट्रीय रेंजर अवार्ड किसको दिया गया था? महेंद्र गिरी को। और त्रिलोक सिंह बिष्ट का नाम भी आप याद रख लीजिए, इनको पहला एन के जोशी वन्य जीव संरक्षण सम्मान दिया गया। निर्मल कुमार यानी कि एन के जोशी की बात करें तो जो उत्तराखंड में चिपको आंदोलन होता है उसकी जो समिति गठित की गई थी उसके एक अहम सदस्य थे, इन्हीं के नाम पर इस पुरस्कार की शुरुआत की गई है। बढ़ते हैं आगे। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड के चमोली जनपद के घाट विकास खंड का नाम बदलकर क्या रखा गया? तो हाल ही में देखिए उत्तराखंड सरकार ने स्वीकृति दे दी है चमोली जनपद का जो घाट विकास खंड है, क्योंकि लंबे समय से यहाँ के स्थानीय लोगों की मांग थी इसका नाम चेंज किया जाए, तो इसका नया नाम अब रख दिया गया है ऑप्शन नंबर सी नंदा नगर, ठीक है। तो घाट विकास खंड यहाँ पर है, इसका नया नाम अब चेंज हो चुका, इसका नाम अब चेंज हो चुका है, इसका नाम है अब नंदा नगर। लेकिन ये प्रभावी कब से होगा, यानी कि जो सरकारी दस्तावेज है उनमें इसका नाम कब से लिखा जाएगा नंदा नगर, तो ये लिखा जाएगा 1 अप्रैल 2022 से। कब से? 1 अप्रैल 2022 से, ठीक है। सरकार ने अभी इसको स्वीकृति दे दी है, 1 अप्रैल 2022 से इसको लिखा जाएगा नंदा नगर। और साथ ही चमोली के ही जोशीमठ का नाम ज्योतिर्मठ करने की घोषणा की है मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने। इसके सर पर घोषणा हुई है, लेकिन जो ये घाट है इसको स्वीकृति मिल चुकी है सरकार के द्वारा, राज्यपाल ने इस पर शासनादेश जारी कर दिया है, तो ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट है, उत्तराखंड के देहरादून में सैन्य धाम का नाम किसके नाम पर रखा गया? तो इस प्रश्न का सही जवाब है option number A Bipin Rawat, ठीक है। भारत के पहले सीडीएस रह चुके जनरल बिपिन रावत के नाम पर रखा गया है देहरादून के सैन्य धाम। सैन्य धाम कहाँ पर स्थित है? देहरादून में स्थित है। तो इसका जो गेट है, मेन एंट्रेंस गेट है, इसका नाम रखा गया है जनरल बिपिन रावत द्वार, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। और जनरल बिपिन रावत जो है हमारे भारत के पहले सीडीएस थे, हाल ही में ही हेलीकॉप्टर क्रैश दुर्घटना में शहीद हो गए थे, तो इन्हीं के नाम पर इसका नाम रखा गया है, ठीक है। वर्तमान में भारत के रक्षा मंत्री हैं राजनाथ सिंह, वो हाल ही में यहाँ पर आए थे। और उत्तराखंड के सैनिक कल्याण मंत्री हैं गणेश जोशी, वो भी उस टाइम यहाँ पर उपस्थित थे, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट है, उत्तराखंड के किस व्यक्ति को मदर टेरेसा मेमोरियल अवार्ड दिया गया? तो वर्ष 2021 में उत्तराखंड के दो व्यक्ति को दिया गया है, एक है रिधिमा पांडे ऑप्शन नंबर बी और दूसरे हैं Anil Prakash Joshi option number C. तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी, बी और सी दोनों। रिधिमा पांडे और अनिल प्रकाश जोशी को वर्ष 2021 में मदर टेरेसा मेमोरियल अवार्ड दिया गया, ठीक है।
अनिल प्रकाश जोशी के बारे में आप जानते हैं, पद्म भूषण पुरस्कार से सम्मानित है, हेस्को के संस्थापक है। और रिद्धिमा पांडे हल्द्वानी की हैं, युवा पर्यावरण कार्यकर्ता हैं, ठीक है। और टोटल भारत में बात करें तो 3 लोगों को दिया गया है, जिसमें से 2 उत्तराखंड के हैं, अनिल प्रकाश जोशी और रिद्धिमा पांडे। तो ये आपको याद रखना है। बढ़ते आगे, नेक्स्ट है उत्तराखंड के पर्यटन मंत्री सतपाल महाराज ने जॉर्ज एवरेस्ट हाउस का लोकार्पण कहाँ किया? तो इसका सही जवाब है मसूरी में। आप जानते होंगे जॉर्ज एवरेस्ट हाउस कहाँ पर स्थित है, मसूरी में स्थित है, ठीक है। इसका लोकार्पण किया मतलब कि जो जॉर्ज एवरेस्ट हाउस था इसको रिकंस्ट्रक्ट किया गया था, जीर्णोद्धार इसका किया गया था और जीर्णोद्धार होने के बाद इसका लोकार्पण किया गया है। मतलब ऐसा नहीं कि ये हाल ही में ही बना है, इसमें एवरेस्ट की खोज करने वाले माउंट एवरेस्ट यहाँ पर रहे थे, 10 साल करीबन यहाँ रहे थे वो, उन्हीं के नाम पर इसका नाम रखा गया था जॉर्ज एवरेस्ट हाउस। तो इसको रिकंस्ट्रक्ट करा के जिसमें 16 करोड़ की लागत लगी और फिर से इसका जीर्णोद्धार किया गया, फिर इसके बाद लोकार्पण किया। उत्तराखंड के पर्यटन मंत्री, आपको याद रखना है उत्तराखंड के पर्यटन मंत्री कौन है, सतपाल महाराज, इन्होंने इसका लोकार्पण किया, ठीक है। तो ये हाल ही के एग्जाम में भी पूछा गया था जॉर्ज एवरेस्ट हाउस कहाँ पर स्थित है, तो ये मसूरी में स्थित है। नेक्स्ट है, निम्न में से किसे हाल ही में राष्ट्रीय भूस्थानिक सम्मान से सम्मानित किया गया? तो इसका सही जवाब है option number C, professor P K Joshi. तो हाल ही में ही प्रोफेसर पी के जोशी को राष्ट्रीय भूस्थानिक पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, राष्ट्रीय स्तर का पुरस्कार है, उत्तराखंड के हैं पी के जोशी, इनको ये पुरस्कार दिया गया है। तो एग्जाम में पूछा जा सकता है आपसे, ठीक है। नेक्स्ट है, हाल ही में किस राज्य को leader in organic farming award 2021 दिया गया? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी, उत्तराखंड को, ठीक है। तो हिमाचल प्रदेश में हुए एक कार्यक्रम में उत्तराखंड को जो है leader in organic farming award 2021 से नवाजा गया और ये हैं उत्तराखंड के वर्तमान में कृषि मंत्री सुबोध उनियाल। तो इस प्रश्न से आपको इतना याद रखना है। तो ये थे उत्तराखंड मंथली करंट अफेयर के क्वेश्चन 2021 दिसंबर मंथ के, और I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। तो ये है इस वीडियो का end. Thanks for watching and God bless you all.